एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्टकास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बद जाए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालूमात ओनली ओन एंड्रोइट ब्लाइंड कैफे अजय के पार्टकास्ट और नितने एंड्रोइट ब्लाइंड कैफे के यूट्यूब चैनल पे आप सब को खुशाम देद। दोस्तों Android की दुनिया डे बाई डे एक्सपेंड हो रही है इसमें नित नई एप्लिकेशन का इजाफा होता जा रहा है Android की बाद एप्लिकेशन पराने होने के बावजूद अपनी एहमियत बरकरार रखे हुए हैं इनकी एहमियत के पेशे नजर डेवलपर इन एप्लिकेशन में वक्त के साथ साथ तबदिलियां लाते रहते हैं ताकि ये एप्लिकेशन अपनी पॉजिशन बनाए रखें इन्हीं में से एक है ऐसी एप जिसका नाम है Google Map जी हां दोस्तों ये एप्लिकेशन एक ब्लाइंड परसन के लिए बहुत ही यूसफुल है अगर इसका सही इस्तमाल किया जाए तो एक ब्लाइंड परसन के लिए एक बेहतरीं गाइड का रोल अदा करती है बाद दोस्तों को इस application के इस्तमाल में दिक्ट पेश आती थी जुबान के अदबार से developers चुके इस application को बेहतर करने के लिए काम कर रहे हैं लिहादा इसमें एक update दी गई है जिसके जरीए हम अपनी voice language को तबदील कर सकते हैं जिन दोस्तों को जुबान के अदबार से इस application को इस्तमाल करने में दिक्ट पेश आ रही थी अब उनके लिए असानी हो जाएगी आए हम देखते हैं कि हम अपने google map के अंदर voice language को किस तरह से तबदील कर सकते हैं सबसे पहले हम अपने maps को open up करेंगे गूगल map open up हो जाएगा तो हम सबसे पहले अपने menu का इंतखाब करेंगे और menu के पर double tap करते हुए इसको open करेंगे अब जब menu की list हमारे समचो होगी तो इसमें से हम scroll करते हुए settings को open करेंगे और इसमें को scroll down करते हुए हमने इसमें से navigation settings को तलाश करना है 17 items इसके अंदर मौजूद हमने इसको open किया navigation settings हम इसको open करेंगे इसमें पहला option है इनके जो voice language आप यूज़ करेंगे इसका volume क्या होना चाहिए और इसमें दूसरा option हमारे पास जो है voice selection अब voice selection में हमने language का इंतखाब करना होता है by default इसके अंदर English मौजूद होती है और पहले एक ही language होती थी अब जब से यह application अपडेट हुई है तो इसमें इसमें लगभग 51 जुबानों का इसमें इजाफा कर दिया गया है और अब हम इसके उपर डबल टैप करेंगे तो हमारे पास जो list open up होगी इसमें by default English पे मौजूद है इसमें हम scroll down करते हुए नीचे जाएंगे और अपनी required language को तलाश करेंगे मेरी required language अर्दू है मैं अर्दू को तलाश करूँगा और अर्दू के उपर डबल टैप कर दूँगा और यहों मेरी wise language अर्दू सेलेक्ट हो गई यह जानने के लिए कि मैंने दुरस्त लैंग्विज का इसमाल कर लिया है इसमें एक बटन मौजूद है play test sound मैं इसके उपर डबल टैप करके इसको चेक करूंगा कि क्या मैंने अर्दू का दुरस्त इंतखाब कर लिया है के नहीं अब यह test sound से मुझे मालूम हो गया कि मैंने अर्दू का इंतखाब कर लिया है अब यह मेरे google map की default language बन गई है अब जब मैं गूगल मैप को यूज करूंगा तो यह मुझे मेरी मतलूबा लेंग्विज में ही हदाया देगा गूगल में अब भी development जारी है और वक्त के साथ-साथ हमें अमीद करते हैं कि और बहुत सारी सहुलियात देखने को मिलेंगी जो दोस्त हमारी इस चैनल पर अभी नए आई हैं उनसे request है कि वो हमारी इस चैनल को subscribe करें और अगर आपको ये वीडियो बसंद आई हो तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें इसको लाइक कीजिए वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया